ओके गाईज वेलकम बैक अगें टू दा गुरू अडी चैनल भाई आज की वीडियो में आप लोगो सीखने को मिलेगा कुछ इस तरीका एक फोटो एडिटिंग जैसा कि आप लोगों ने थमलीन में देख लिया होगा तो हम गाईज बिना किसी तरीक आर वीडियो को स्टार् अगें तो सबसे पहले गाईज मैंने स्नैपसेट अप्लिकेशन में अपना नॉर्मल फोटो यहां पर इंपूर्ट करने यह बाद पैंसेव वाले अकन पर किलिक करूंगा मैं यहां पर ब्लेक और वाइट का एक फिल्टर इसको स्लेक करने बाद यहां पर काफी सारे आपक करें यहां पर हम स्लेक करेंगे एडिट में घीपल कंगा तो हमारा फोटो ही पहले जैसा में तो हमें क्या करना है इंवर्ट करना है देखो कट के बगल में जो यी बटन है इस पर आप किलिक करों तो इनवर्ट हो जाएगा इनवर्ट करने बात गैस यह जो एरो दिख रहा है एरो को आपको जीरो पर रखना डाउन में एंड जीरो पर रखके कुछ इस तरीके से अपने आपको एरेज कर लेना है थीक है हमै सिर्फ इए इफेक्ट अपने कपडों पर और बैगरउंड पीचे है ए तो हमने गैज एरेज क लिए अपनेय इंड़ स्कीन के उपर से आप एरेज करने अब सिंपल हैसर डन करंशा ने बात आइकन वाले आइकन में चलेंगे and इस बार guys हम tonal and contrast tool में चलेंगे देखो ये वाला tool दिख रहा है ये tonal and contrast जो लिखावाई इस पर आपको click करना है and click करने बाद simple आओगे तो यहाँ पर guys जो first वाला ही tone है high tone उसको आपको कम कर देना है थोड़ा सा and simple है से done कर दो अब done करने ये बात guys फिर से आपको pencil लाल इकन में आना है and इस बार guys यहाँ पर selected tool में आना है and इस तरीके से अपने face पर आपका face थोड़ा सा dark लगे वहाँ पर आपको selection को रखना है and वहाँ पर आपको brightness बढ़ा देना है saturation को कम कर देना है अब भी तक guys आप लोग ने यार वीडियो को like नहीं करा तो यार बहुत गलत बात है आपके एक like से आपका कुछ नहीं जाता बट मैं बहुत ज़्यादे मोटिबेट हो जाता हूं फिर आप लोग के लोग और भी कमाल की वीडियो से लगगा है ना तो वीडियो को like कर देना आपके तो guys हमने all over यहाँ पर अपने पूरे skin पर करी लिया है अपका नहीं बात simple guys हम again हम pencil वाले कर में इस बार चलेंगे यहाँ पर इस बार guys आप लोगों चलना है double exposure पर ठीक है और यहाँ से प्लस add photo में click करेंगे और gallery में चलेंगे यहाँ से यहाँ पर देख लेंगे अगर मिल जाता है तो ठीक है नहीं तो हम यह gallery में चलना है यहाँ पर मिल यहाँ ठीक है तो guys यह sunlight का png आपको discussion में लिंक दे यहाँ से and simple हम यहाँ से done कर लेंगे but guys यह थोड़ा light हमारे skin को पर भी आ चुका है तो क्या करेंगे erase करने के लिए and यहाँ पर हम सेम प्रोसेस करेंगे erase करने के लिए ठीक है invert कर देंगे यहाँ से पहले and brush का size 0 पर हमें रख लेना है and इस तरीके से erase कर लेना है अपने skin को अब ठीक लग रहा है ना तो देखो आप simple यहाँ से done कर लेंगे and guys all over हमारा पूरा photo यहाँ पर edit हो चुका है अगर आप लोगो sharpness बढ़ाना है photo में तो चलना है pencil आइकन में and guys यहाँ पर आप लोगो details का option मिलेगा तो detail में आना है and structure इसके इंदर बढ़ा लो आप लो sharpening को भी बढ़ा लो जिससे आपको photo full HD में लगे और साफ दिखे एक दम फूर्टो है ना तो इस हमारा देखो फोटो एडिट होगे before and after आप लोगो दिखाते हूं यह देखो